Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, मैं physical education के chapter wise very important MCQs का प्रैक्टिस करा रही हूँ, जिसमें से आज मैं भोज्य पदार्थ तथा पोषक तत्व यानी food and nutrition से जो क्वेश्चंस वेरी इंपॉर्टेंट है उसको मैं बता रही हूँ। एंड दोस्तों, इससे पहले मैं शारीरिक शिक्षा का इतिहास, स्पोर्ट्स सोशियोलॉजी, sportspsychology, इन सब के बारे में प्रैक्टिस करा चुकी हूँ। एंड चलिए प्रैक्टिस करते हैं food and nutrition से आए, जैसे कि विटामिन्स, Carbohydrate, Protein, वसा, ठीक है, एंड रोग, इसके क्वेश्चंस बहुत आते हैं दोस्तों। एंड दोस्तों, यदि आप physical education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, सिलेबस के अकॉर्डिंग, चाहे TGTPGTKVSNVSLT, Rajasthan, PTI, DSSB किसी भी स्टेट का हो, इन सभी के लिए सिलेबस के अकॉर्डिंग मेरे चैनल पे सभी वीडियोज हैं। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। और हंड्रेड से ज़्यादा videos previous year MCQs question के हैं दोस्तों। एंड डेली बेसिस में मैं जो प्रैक्टिस करा रही हूँ, इसको प्रैक्टिस करते रहिए, पक्का है आपका सिलेक्शन हो जाएगा यदि डेली बेसिस पे आप लगे रहेंगे तो। तो दोस्तों चलिए जानते हैं food and nutrition से रिलेटेड क्वेश्चंस। जैसा कि दोस्तों सिलेबस का नब्बे परसेंट पार्ट पूरा हो गया है, जो भी बाकी है मैं उसे भी पूरा कराऊंगी। तो चलिए चलते हैं प्रश्नों की तरफ। दोस्तों क्वेश्चन है Vitamin से रिलेटेड एंड Protein, Carbohydrate, वसा से रिलेटेड कि गेहूं, अंडे की जर्दी व दूध किस Vitamin के अच्छे स्रोत हैं। जैसा कि दोस्तों मैं Vitamin से रिलेटेड सभी वीडियोज बना चुकी हूँ, उन सभी वीडियोज को यदि आप एक बार देख लेंगे दोस्तों तो उससे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आ सकता। इसलिए मैं सजेस्ट करूंगी कि सबसे पहले आप उन सभी चार पांच वीडियो जो Vitamin से रिलेटेड बनाए गए हैं उसको जरूर देख लीजिए। तो दोस्तों अंडे की जर्दी व दूध किस Vitamin के अच्छे स्रोत हैं? तो दोस्तों यह Vitamin ई के अच्छे स्रोत हैं। ठीक है, किसके स्रोत हैं अच्छे? Vitamin ई के अच्छे स्रोत हैं। जैसा कि दोस्तों Vitamin ई जो है वह अधिकतर अनाजों, अंकुरित बीजों, फलों और सब्जियों में पाया जाता है। इसके अलावा मांस, दूध, मछली, अंडे आदि में भी पाया जाता है। जैसा कि दोस्तों जो हमारा Vitamin ई है इसको बांझपन रोधी Vitamin भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? ब्यूटी Vitamin भी कहते हैं, बांझपन रोधी भी कहते हैं, एंटी स्टेरिलिटी Vitamin भी कहते हैं। दोस्तों इसी की कमी से नपुंसकता यानी कि अंग नपुंसकता हो जाता है और महिलाओं में गर्भपात हो जाता है, एबॉर्शन हो जाता है और अंगघात हो जाता है, पैरालिसिस हो जाता है और स्त्रियों में बांझपन हो जाता है। ठीक है, इस प्रकार Vitamin ई की कमी से हमारे शरीर में परिवर्तन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि पालक, सोयाबीन तथा सुअर का यकृत किस Vitamin के अच्छे स्रोत हैं? तो दोस्तों यहाँ पालक शब्द आ गया है, इसको आते ही आपको मन में ख्याल आ गया होगा कि पालक, पत्ता गोभी, सोयाबीन, अंकुरित अनाज तथा विभिन्न फूलों में कौन सा Vitamin सबसे अधिक पाया जाता है? तो Vitamin के। कौन सा Vitamin पाया जाता है? Vitamin के। ठीक है, Vitamin के क्या करता है दोस्तों? Vitamin के जो है वो पत्ता गोभी, पालक, सोयाबीन, अंकुरित अनाजों और विभिन्न फूलों में पाया जाता है और दूध तथा जंतु भोज्य में कम पाया जाता है। जो Vitamin के होता है इसको रक्त स्राव रोधी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? रक्त स्राव रोधी। यह रक्त का थक्का जमाने के लिए काम आता है। ठीक है, यह रक्त का थक्का जमाने के लिए प्रोथ्रोम्बिन के उत्पादन में मदद करता है। प्रोथ्रोम्बिन जो Protein होता है दोस्तों, यह हमारे यकृत में उत्पन्न होता है। इसे प्रोथ्रोम्बिन को बनाने के लिए Vitamin के जो है हमारे लीवर में प्रोथ्रोम्बिन के उत्पादन में मदद करता है। ठीक है, तो इसलिए रक्त अगर Vitamin के की कमी हमारे शरीर में हो जाएगा तो रक्त का थक्का नहीं बनेगा। ठीक है, आंत प्रभावित होंगी, पित्त की नली में अवरोध हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि Vitamin के की कमी से क्या होता है? तो के की कमी से क्या होता है दोस्तों? रक्त जमने में समय लगता है। क्या होता है? रक्त जमने में समय लगता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, नाइट्रोजन केवल एक पोषक में पाया जाता है। नाइट्रोजन केवल एक पोषक में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है दोस्तों? आपको सही जवाब आ गया होगा। नाइट्रोजन केवल एक पोषक में पाया जाता है और किसमें पाया जाता है? Protein में। किसमें पाया जाता है? Protein में। इसके अलावा दोस्तों Carbohydrate, Protein, वसा, जो ये तीनों है, ये तीनों में सिमिलर क्या होता है? जैसे वसा और Carbohydrates, ये दोनों कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ठीक है, किससे मिलकर बना है? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना है।
जो Carbohydrates होता है वो कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के निश्चित अनुपात यानी कि एक अनुपात दो अनुपात एक में पाया जाता है, जिसका जैसे कि उसका सूत्र ही होता है C six H twelve O six. And जो वसा होता है वह भी कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अनिश्चित अनुपात में पाया जाता है। Carbohydrates क्या होता है? कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन की निश्चित मात्रा से बना है और वसा कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन की अनिश्चित मात्रा से बना है। और जो हमारा Protein है वह कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के अलावा नाइट्रोजन से मिलकर भी बना है। ठीक है, आपको याद रखना है कि वसा और Carbohydrates तीन तत्वों कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन से बना है और जो Protein है वो चार तत्वों कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन से बना है। ठीक है, नाइट्रोजन की उपस्थिति के कारण ही यह एक अलग में गिना जाता है, इसका एक अलग ही प्रभाव है Protein का। नेक्स्ट है दोस्तों मोनोसैकेराइड है, वसा है कि Protein है कि Carbohydrates है कि कैल्शियम है। जैसा कि दोस्तों मैं Carbohydrates के वाले वीडियो में डिटेल में बताई हूँ कि Carbohydrates को तीन भागों में बांटा गया है, मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड, पॉलीसैकेराइड। ठीक है, तो मोनोसैकेराइड क्या है? Carbohydrates है। जैसा कि मैं बताई हूँ Carbohydrates तीन भागों में, मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड, पॉलीसैकेराइड। मोनोसैकेराइड क्या होता है दोस्तों? जिसमें शर्करा यानी ग्लूकोज का एक अणु से मिलकर बना होता है, इसको सरल शर्करा भी कहते हैं। ठीक है, मुख्य रूप से दो भागों में बांटा गया है, सरल शर्करा और जटिल शर्करा। ठीक है, सरल शर्करा में हमारा मोनोसैकेराइड और डाइसैकेराइड आता है और जटिल शर्करा में पॉलीसैकेराइड आता है। सरल शर्करा मतलब जिसका पाचन आसानी से हो जाता है, जटिल शर्करा मतलब जिसको पचने में देर लगता है, आसानी से नहीं हो पाता है। तो सरल शर्करा में मोनोसैकेराइड, डाइसैकेराइड आता है। तो मोनोसैकेराइड जो शर्करा यानी ग्लूकोज के एक अणु से मिलकर बना होता है, जैसे glucose, fructose, galactose. And monosaccharide जो सर, डाइसैकेराइड जो शर्करा यानी ग्लूकोज के दो अणु से मिलकर बना होता है, जैसे माल्टोज, सुक्रोज, लैक्टोज। और जटिल शर्करा यानी कि पॉलीसैकेराइड जो शर्करा के दो से अधिक अणुओं से मिलकर बना होता है, जैसे ग्लाइकोजन, स्टार्च, सेलुलोज, काइटिन। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मानव शरीर के लिए फुल Food कौन सा है? Protein व मांस, वसा तथा Carbohydrates, Vitamin युक्त भोजन, फल। फुल Food कौन सा है दोस्तों? तो वसा तथा Carbohydrates जो है वो फुल Food है, क्योंकि वसा और Carbohydrates से हमको ऊर्जा मिलती है। जैसा कि दोस्तों कार्य के आधार पर पोषक तत्वों को तीन भागों में बांटा गया है। क्या है? कौन कौन से तीन भाग? ऊर्जा देने वाले, शरीर का निर्माण करने वाले और शरीर की रक्षा करने वाले। ऊर्जा देने वाले कौन कौन से हैं दोस्तों? वसा और Carbohydrates. शरीर का निर्माण यानी टूट फूट की मरम्मत कौन करता है? Protein. और हमारे शरीर की रक्षा कौन करता है? Vitamin और खनिज लवण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि Carbohydrates का उत्तम स्रोत क्या है? तो दोस्तों Carbohydrates का सबसे उत्तम स्रोत है हमारा गेहूं। क्या है? गेहूं। Carbohydrates का उत्तम स्रोत क्या है? गेहूं।
नेक्स्ट है दोस्तों, वसा का उत्तम स्रोत क्या है? वसा किसमें पाया जाता है दोस्तों? ये हमारे तैलीय चीजों में पाया जाता है, जैसे हमारा घी हो गया, तेल हो गया, सरसों तेल, नारियल तेल, इन सभी में पाया जाता है। और जैसे कि हम omega three and omega six fatty acid जो हमारे बादाम, मूंगफली, काजू, किशमिश, इस सब में पाया जाता है। उस समय क्या कहते हैं, वसा एंड Protein दोनों पाया जाता है। तो जो वसा का सबसे उत्तम स्रोत है वो मक्खन यानी कि घी है। सबसे उत्तम स्रोत क्या है? मक्खन है, ठीक। नेक्स्ट है दोस्तों, Protein का उत्तम स्रोत क्या है? तो दोस्तों जैसा कि सबसे ज्यादा Protein जो है सोयाबीन में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है दोस्तों? सोयाबीन में पाया जाता है। तो Protein का सबसे उत्तम स्रोत सोयाबीन है, ठीक। नेक्स्ट है दोस्तों, स्टार्च का उत्तम स्रोत क्या है? जैसा कि हम ग्लूकोज को ही स्टार्च बोलते हैं, तो हमारे स्टार्च का सबसे उत्तम स्रोत क्या है? तो स्टार्च का सबसे उत्तम स्रोत गेहूं है। क्या है? गेहूं है। नेक्स्ट है दोस्तों, मछली का तेल, दूध तथा डेयरी उत्पाद उत्तम स्रोत है किसका? Vitamin B, D, A, K। किसका उत्तम स्रोत है दोस्तों? तो मछली का तेल, दूध तथा डेयरी उत्पाद, ये किसका उत्तम स्रोत है? यह स्रोत है आपका Vitamin ए का। किसका उत्तम स्रोत है? Vitamin ए का। जैसा कि दोस्तों कई बार क्वेश्चन पूछता है कि Vitamin ए सबसे ज्यादा किसमें पाया जाता है, तो गाजर में सबसे ज्यादा Vitamin ए पाया जाता है। किसमें? गाजर में। जैसा कि दोस्तों जो Vitamin ए है, Vitamin ए को हम वृद्धि कारक Vitamin भी कहते हैं। कौन सा Vitamin कहते हैं? वृद्धि कारक Vitamin भी कहते हैं Vitamin ए को, ठीक है। इसकी कमी से हमारा रतौंधी यानी नाइट ब्लाइंडनेस होता है, वर्णांधता यानी कलर ब्लाइंडनेस होता है, ठीक है, एंड कंजक्टिवाइटिस होता है। जैसा कि दोस्तों यह हमारे कैरोटीन पिगमेंट से इसका निर्माण होता है, ठीक है, त्वचा के कैरोटीन पिगमेंट से इसका निर्माण होता है Vitamin ए का, ठीक है। तो हमको Vitamin ए को वृद्धि कारक Vitamin या ग्रोथ Vitamin भी कहा जाता है, ये आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है, ये आप ध्यान में रखिएगा। और दोस्तों Vitamin ए की स्रोत क्या है, सभी का मैं वीडियो बनाई हूँ दोस्तों, एक एक करके आप सभी वीडियोस को डिटेल में देख सकते हैं जानने के लिए। जैसा कि दोस्तों Vitamin ए जो है मक्खन, अंडे की जर्दी, मछली के तेल, यकृत, मछली के मांस, गाजर, टमाटर, गोभी, केला, आम, पपीता, अनानास में पाए जाते हैं। और सर्वाधिक Vitamin ए किसमें पाया जाता है? सबसे ज्यादा तो गाजर में पाया जाता है और मछली के तेल में, ठीक है, तो सबसे ज्यादा गाजर में पाया जाता है, ये ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक सामान्य व्यक्ति में कितना कैल्शियम होता है? तो दोस्तों हमारे शरीर में जैसे सब कुछ की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार मिनरल्स यानी खनिज लवण की भी आवश्यकता होती है, ठीक है। तो हमारे शरीर में जो कैल्शियम होता है दोस्तों वह कितना आवश्यकता होती है? डेढ़ परसेंट। कितना आवश्यकता होती है? डेढ़ परसेंट, यानी कि 16 से 17 ग्राम, यानी 13 ग्राम तक होता है, बट यहाँ पे 16 से 17 दिया है तो यहाँ पे 16 17 होगा, होगा तो कितना पाया जाता है? 16 से 17 ग्राम, ठीक है, 16 से 17 ग्राम तक पाया जाता है आपका एक सामान्य व्यक्ति में कैल्शियम। ऐसे पूछेगा परसेंटेज में दोस्तों तो डेढ़ परसेंट पाया जाता है। कितना परसेंट? डेढ़ परसेंट। जैसा कि दोस्तों मैं खनिज लवण के बारे में डिटेल में वीडियो बनाई हूँ, उस वीडियो को यदि आप देख लेंगे तो किसी भी खनिज लवण से कोई भी क्वेश्चन पूछेगा आप कभी कंफ्यूज नहीं होंगे। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Vitamin डी की कमी से बीमारी होती है, ठीक है, Vitamin डी की कमी से बीमारी होती है। तो Vitamin डी की कमी से कौन सी बीमारी होती है दोस्तों? जैसा कि इसकी कमी से सूखा रोग यानी कि रिकेट्स होता है। क्या होता है? सूखा रोग यानी कि रिकेट्स होता है। जैसा कि दोस्तों Vitamin डी को anti ricketic vitamin, natural vitamin और किडनी हार्मोन भी बोला जाता है। इन सबको आप जरूर याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। Vitamin डी को anti ricketic vitamin, natural vitamin और किडनी हार्मोन बोला जाता है। सभी विटामिनों के बारे में डिटेल में जानने के लिए Vitamin के सभी वीडियोज को आप देख सकते हैं। एंड दोस्तों और Vitamin डी की कमी से क्या होता है दोस्तों, इसमें ऑस्टियोमलेशिया हो जाता है, जो मृदुलास्थि हो जाता है, यानी अस्थियां जो है वो मृदु हो जाती हैं, कोमल हो जाती हैं। और ऑस्टियोपोरोसिस होता है जो अस्थियों में कैल्शियम और Protein की कमी से हो जाता है, ठीक है। एंड टाइप टू डायबिटीज होता है जो कि सूर्य की किरणों, सीधी किरणों से डी थ्री बनता है, जो इंसुलिन को क्रियाशील बनाता है तथा मधुमेह बीमारी से बचाता है, ठीक है। तो कई बार क्वेश्चन पूछा है कि एंटी रिकेटिक Vitamin या नेचुरल Vitamin किसे कहते हैं, तो Vitamin डी को कहते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रिकेट्स किसकी, रिकेट्स बीमारी किसकी कमी से होता है? जैसा कि मैं बता चुकी हूँ Vitamin डी की कमी से होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, रतौंधी किसकी कमी से होता है? ठीक है, रतौंधी किसकी कमी से होता है? जैसा कि आप सब लोग जानते हैं जो रतौंधी होता है Vitamin ए की कमी से होता है। किसकी कमी से होता है? Vitamin ए की कमी से होता है, जिसे हम नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं, जो रातों में कम दिखाई देता है। जैसे कि दोस्तों आंखों से धुंधला दिखाई देता है रतौंधी में। जैसा कि दोस्तों रतौंधी कैसे होता है, जो हमारा आंख होता है, हमारे आंख में दो सेल पाई जाती है, रोड सेल और कोन सेल। रोड सेल क्या करता है दोस्तों, यह हमारे अंधेरे और उजाले में अंतर कर बताता है, और कोन सेल जो होता है वो हमारे रंगों में अंतर, जो वस्तुओं के रंगों को बताने में मदद करता है। तो जो रोड सेल होता है वह अंधेरे और उजाले में अंतर बताता है। तो इसी रोड सेल जो है रतौंधी में क्या हो जाता है, रोड सेल पर रेडॉप्सिन लेयर जो होता है वही खराब हो जाता है Vitamin ए की जब कमी हो जाती है तो। तो इसी प्रकार आपसे ये भी पूछ सकता है कि रतौंधी में कौन सा सेल खराब होता है आंख का, तो रोड सेल याद रखिएगा। वही Vitamin ए की कमी से और रोग होता है जिसको वर्णांधता यानी कलर ब्लाइंडनेस कहता है, जिसमें कोई वस्तु का कलर अच्छे से नहीं दिखता है। तो इसमें कलर ब्लाइंडनेस में यानी वर्णांधता में कौन सा सेल ग्रसित होता है, तो कौन सेल, क्योंकि कौन सेल आंखों का जो होता है रंगों में अंतर करने की क्षमता बताता है। तो इसी रंगों में अंतर करने की क्षमता जब बाधित हो जाती है तो उसको कहते हैं वर्णांधता। ठीक है, ये भी Vitamin ए की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वह पोषक जो Protein के साथ मिलकर हीमोग्लोबिन बनाता है। ठीक है, Protein के साथ मिलकर हीमोग्लोबिन बनाता है। जैसा कि दोस्तों Protein के साथ मिलकर हीमोग्लोबिन कौन सा तत्व बनाता है दोस्तों, आयरन। जैसा कि दोस्तों हीमोग्लोबिन किससे किससे मिलकर बना है, हीम प्लस ग्लोबिन। ग्लोबिन का मतलब होता है Protein और हीम का मतलब होता है आयरन। यानी जो हमारा हीमोग्लोबिन है वह Protein प्लस आयरन से मिलकर बना है। ठीक है, जो ग्लोबिन है वो ग्लोबिन Protein है। ठीक है, तो हीम प्लस आयरन, हीम मतलब आयरन और ग्लोबिन एक Protein है। यानी कि हमारा जो हीमोग्लोबिन है वह आयरन प्लस Protein से मिलकर बना है। और हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है दोस्तों, यह जब हम सांस लेते हैं, जो हम खाना खाते हैं, तो हमारे ऑक्सीजन को कौन ले लेता है, हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन पाया किसमें जाता है, लाल रक्त कणिकाओं यानी कि आरबीसी में कौन पाया जाता है, हीमोग्लोबिन। और हीमोग्लोबिन क्या करता है दोस्तों, यह हीमोग्लोबिन जो है वह ऑक्सीजन को लेकर के हमारे कोशिकाओं में जाता है और हमारे कोशिकाओं में जाकर के वहां पे माइटोकॉन्ड्रिया को दे देता है। और माइटोकॉन्ड्रिया क्या करता है, हमारा जो ग्लूकोज है उससे क्रिया करके एटीपी यानी कि ऊर्जा का निर्माण करता है, जिससे हम ऊर्जा का उपयोग करते हैं। इस प्रकार आप समझ गए होंगे दोस्तों कि ऊर्जा बनाने के लिए हमारे ऑक्सीजन की कितनी आवश्यकता है। ठीक है, तो यह हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है, यह हमारे शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन करता है, ऑक्सीजन को समस्त शरीर तक ले जाता है, कोशिकाओं तक ले जाता है, कोशिकीय श्वसन में यह हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ठीक है, नेक्स्ट है दोस्तों, वह Vitamin जो कई कोशिकाओं को आपस में बांध कर रखता है। ठीक है, वह Vitamin जो कई कोशिकाओं को आपस में बांध कर रखता है, तो कौन सा Vitamin है दोस्तों?
जो ऊतकों में कोशिकाओं को परस्पर बांधे रखता है, तो कौन सा Vitamin है दोस्तों जो कोशिकाओं को आपस में बांधे रखता है? तो Vitamin सी। कौन सा Vitamin है? Vitamin सी, ठीक है, जो हमारे घाव को भरने में सहायक होता है, कटे फटे को ठीक करने में सहायक होता है, तो वो कौन सा Vitamin होता है? Vitamin C. Vitamin C दोस्तों, जैसा कि आप जान गए कि ऊतकों में कोशिकाओं को परस्पर बांधे रखता है, घाव को भरता है, आरबीसी का निर्माण करता है और सबसे बड़ा बात हमारे इम्यूनिटी सिस्टम यानी कि रोग प्रतिरोधक क्षमता को बूस्ट करता है, बढ़ाता है, ठीक है। इसकी कमी से स्कर्वी हो जाता है, ठीक है। इसके वैज्ञानिक नाम क्या है दोस्तों? इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? Ascorbic acid. नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि Protein किसको बनाने में सहायक होता है? तो Protein किसको बनाने में सहायक होता है दोस्तों? जैसा कि Protein का क्या कार्य है, यह हमारे शरीर का निर्माण करता है, यानी मांसपेशीय ऊतक बनाने में सहायक होता है। किसमें सहायक होता है? मांसपेशीय ऊतक। नेक्स्ट है दोस्तों, Vitamin डी पाया जाता है फल में, मांस में, दूध में, बीन्स में। किसमें पाया जाता है? Vitamin डी, ठीक है।
तो दोस्तों Vitamin डी जो है।
वो सबसे ज्यादा सूर्य की किरणों में पाया जाता है, सूर्य की किरणों में। इसके अलावा यह मक्खन, मछली का तेल, मांस, जिगर, अंडे की जर्दी, दूध आदि में पाया जाता है। वनस्पति पदार्थों में नाममात्र का पाया जाता है। जैसा कि यहाँ पे ऑप्शन में फल, मांस, बीन्स दिया है, तो यहाँ पे दूध में, दूध ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। क्या होगा? दूध यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि सूर्य की रोशनी किस Vitamin का स्रोत होता है? जैसा कि आप सबको पता है, सूर्य की रोशनी में Vitamin डी पाया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में होगा, क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा तो आपको भी उबन महसूस होगा, इसलिए 20-20 क्वेश्चन का ये टारगेट रहेगा कि हर वीडियो में होगा। 25 भी हो सकता है, 30 भी हो सकता है, ऐसा बात नहीं है। तो दोस्तों आप यदि बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं स्टेप बाय स्टेप हर एक चैप्टर का, तो मेरे चैनल पे डेली प्रैक्टिस जरूर कीजिए, जिससे आपको बेहतरीन तैयारी हर एक पार्ट का हो जाएगा, जिससे आप कोई भी क्वेश्चन का आंसर देने में एकदम निर्भीकतापूर्वक देंगे, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। तो दोस्तों यदि फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।